एक बार एक रिसी जंगल से गुजर रहे थे तबी वे सुनते हैं कि एक डाल पर बैटा कववा बहुत तेज तेज रो रहा था और चिला रहा था उसकी आवाज सुनकर रिसी रुख जाते हैं और कहते हैं कि कववा तुझे क्या परेसानी हैं मुझे बता इतना क्यूं रो रह तुझे क्या दिक्कत है? तो वो कववा रिसी से कहता है कि मैं देखने में इतना बदसूरत हूँ, मेरी आवाज इतनी बुरी है कि लोग मेरी आवाज सुनकते ही मुझे मानने लगते हैं। मैं देखने में इतना काला हूँ कि बहुत बुरा लगता हूँ मुझे भगवान ले इतना बुरा बनाया है अरे बनाया तो हंस को है वो देखने में कितना सुन्दल लगता है एकदम सपेद जल में रहता है उसकी क्या लाइफ है और भगवान ने मुझे इतना बुरा बना दिया है मेरे साथ भगवान ने अन्याय किया है तो रिसी उस कववा से कहते हैं कि ठीक है मैं तुझे हंस बना दूंगा लेकिन तू हंस बनने से पहले एक बार हंस से मिल किया कि वो खुस है या दुखी है उससे एक बार पूछ किया कववा हंस के पास आता है और कहता है हंस वाई कैसे हो आपके तो बहुत मौज आ रही है आप तो इतने सुन्दर हो देखने में आप इतने अच्छे जल में रहते हो आपकी बहुत मौज है तो हंस उससे कहता है अरे काई की मौज मैं बहुत दुखी हूँ इस तालाब में अरे लोग जब मेरे फोटो खेंशते हैं तो मेरा रंग इतना साफ है कि मैं फोटो में आता ही नहीं हूँ सिर्फ पान ही पानी आता है मैं बहुत दुखी हूँ, यहां ना तो मैं कहीं जा सकता हूँ, नहीं कहीं बैड़ सकता हूँ, मोज तो मोर की है, वो क्या नासता है, देखने में कितना सुन्दल लगता है, क्या उड़ता है, क्या बोलता है, उसकी हर एक बात मुझे बहुत अच्छी लगती है, मोर की सबसे ज़्यादा मौज हैं, तो कववा हंस से कहता है, चलो रिसी के पास चलते हैं, उनी से परामर्स लेते हैं, तो कववा और हंस रिसी के पास आते हैं, और हंस रिसी से कहता है, कि मौज तो मोर की हैं, हमें मोर बना दो, मोर देखने में कितना सुन्दर लगता है, वो जब नासता है तो सबी लोग उसे देखने लगते हैं वो जब आवाज निकालता है तो बारिस हो जाती है और मोर जब चलता है तो उसकी चाल देखने लायक होती है मोर देखने में काफी सुन्दल लगता है हमें आप मोर ही बना दीजिए हमें और कुछ नहीं बनना है रिसी उन दोनों की बातें सुनकर उनसे कहते हैं कि ठीक है मैं तुम्हें मोर बना दूंगा लेकिन मोर बनने से पहले एक बार तुम मोर से मिलके आओ और उसकी हालचाल पूँचके आओ कवगा और हंस मोर के पास आते हैं और मोर से कहते हैं भाई आप देखने में कितने सुन्दर लगते हैं, आप जब चलते हैं, तो आपकी चाल देखने बाली लगती हैं, आप जब बोलते हैं, तो बारिस हो जाती है, आप की तो मौज हैं। मौर उन दोनों से कहता है, जल ये भी कोई जिंदगी है, मुझे अपनी जिंदगी सबसे गलत लगती है, कवगा कहता है, ऐसा क्यूं बोल रहे हो मौर भाई, मौर कहता है, हाँ, जिन पंखों की तुम बात कर रहे हो न, ये सिकारी इन पंखों को पकड़के नोच के ले जाते हैं, हर वक्त ये डल लगा रहता है, कि कोई सिकार न कर ले, मुझे सोते में भी डल लगता है, तो कवगा मौर से कहता है, तो फिर जिंदगी किसकी अच्छी है, तो मौर कहता है, कवगा सबसे ज़्यादा मौज तुमारी है, तुमारा ना तो कोई दुस्मन है, और ना ही त बारे में सोचता है मोर, हंस और कववा तीनों रिसी के पास आते हैं और रिसी उन तीनों से कहते हैं कि हमें कभी भी दुखी नहीं होना चाहिए हमें भगवान ने जैसा बनाया है खूब बनाया है हमें उस भगवान की रशना पे कभी भी दुखी नहीं होना चाहिए हमें अपनी योनी में खुश रहना चाहिए और भगवान को कभी कोशना नहीं चाहिए उन तीनों के रिशी की बात समझ में आ जाती है और वे समझ जाते हैं und खुशी खुशी रहने लगते हैं